वालीबोज कॉट्चेल शूटिंग के दौरान साफधानी नहीं बढ़ती गई और बिना किसी अथोरिटी के कोट लीगल आक्शन लेने के लिए जिम्यदार है डेली बार कॉंसिल ने वार्निंग लीगल नोटिस में साफ तोर पर लिखा है कि इस एड़टीजमेंट को ओन एर होने से तुरंथ ही रोक लगाई जाए और साथ ही बार कॉंसिल अफ इंडिया डेली बार कॉंसिल को दूसरे स्टेट्स के बार कॉंसिल को भी एक अंडर्टेकिंग भेजनी होगी कि अगली बार ऐसे किसी भी एड़टीजमेंट में लॉयर्स की यूनिफर्म का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए इस एड़टीजमेंट में अमिताब बच्चन अपने केबिन में लॉयर की आउटफिट में बैठे हुए नजर आते हैं कि तभी दो जूनियर्स उनके लिए अपने मा के हाथ की बनी पाव भाजी लाते हैं और उसे खाने के बाद अमिताब दोनों के खाने की तारीफ करते हैं जो एवरिस मसाले को रिप्रेजेंट करता है आपको बता दें कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि अमिताब बच्चन को पहली बार किसी एडवर्टीजमेंट के लिए लीगल नोटिस मिला है कुछ हफ़ते पहले ही अमिताब बच्चन और उनकी बेटी श्वेता बच्चन को भी कल्यान जॉलर्स के एड़टीजमेंट के दौरान ऐसे ही एक लीगल नोटिस का सामना करना पड़ा था इसके अलावा बिग भी एक बार पहले भी मैगी के लिए ऐसे ही लीगल नोटिस को रिसीव कर चुके हैं वैल ये देखने की बात है कि ये लीगल नोटिस इतने दिनों के बाद क्यों सेंड किया गया है जबकि ये एड़टीजमेंट काफी टाइम पहले से ओन एर होता जा रहा है ये मैटर कितना डवलब होता है ये तो हमें टाइम के साथ पता चलेगा This is all from Miss Cocktail for now, do not forget to like this video and subscribe the channel to have every sip of Wollywood Cocktail.